महिलाएँ बिना नहाए भूल कर भी ना करें ये पांच काम, घर में आती है दरिद्रता। नंबर एक, बिना स्नान किए रसोई में जाना। शास्त्रों में बताया गया है कि महिलाओं को स्नान किए बिना रसोई में जाकर खाना नहीं पकाना चाहिए। भोजन को माँ अन्नपूर्णा का प्रतीक माना जाता है, इसलिए स्नान किए बिना शरीर पवित्र नहीं होता। ऐसे में भोजन बनाना माँ अन्नपूर्णा का अपमान माना जाता है। माँ अन्नपूर्णा को माँ लक्ष्मी का रूप माना गया है। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं, इसलिए महिलाओं को स्नान करके ही भोजन पकाना चाहिए। नंबर दो, खाना ना खाएं। बिना स्नान किए महिलाओं को तो क्या किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इसकी वजह भी स्पष्ट है कि नहाने के बाद ही हमारा शरीर स्वच्छ होता है। बिना नहाए भोजन करने से कई दूषित पदार्थ भोजन के साथ हमारे पेट में जाकर हमें बीमार कर सकते हैं। इसलिए महिलाओं के साथ साथ बाकी लोगों को भी स्नान करके ही भोजन करना चाहिए। नंबर तीन, बालों में कंघी। शास्त्रों में बताया गया है कि महिलाओं को स्नान करने के पश्चात ही अपने बाल खोलने चाहिए और उनमें कंघी करनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि स्नान किए बिना महिलाओं के बाल खोलने से नकारात्मक शक्तियां आपके घर की तरफ आकर्षित होती हैं और आपके घर में दरिद्रता आने लगती है। इसलिए जब भी आप बालों में कंघी करें तो सदैव स्नान करने के बाद ही करें। नंबर चार, तुलसी में जल देना। शास्त्रों में बताया गया है कि महिलाओं को स्नान किए बिना तुलसी को जल नहीं देना चाहिए। दरअसल तुलसी को लक्ष्मी स्वरूप माना गया है और बिना स्नान के तुलसी में जल देने या फिर तुलसी का पत्ता तोड़ना माँ लक्ष्मी का अपमान माना गया है। इसलिए तुलसी में सदैव स्नान करने के बाद ही जल दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपके घर में वास करती हैं। कुंवारी कन्याओं को सदैव सिर ढककर ही तुलसी के पौधे में जल देना चाहिए। नंबर पाँच, धन को छूना। अक्सर देखने में आता है कि कुछ लोग बिना स्नान किए नोट गिनने लगते हैं। शास्त्रों में इसे गलत माना गया है। दरअसल धन को भी माँ लक्ष्मी का ही रूप माना गया है और स्नान किए बिना धन छूना माँ लक्ष्मी को अप्रसन्न करने के समान है। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी उनसे कभी प्रसन्न नहीं होती। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Story Teller Hindi को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।